हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो आपके काम आ सकता है, ठीक है। जैसे देखिए ये क्वेश्चंस में आप देखेंगे तो ए वन दिया हुआ है, देखिए ए वन दिया हुआ है वन और ए एन दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी दिया हुआ है, और साथ साथ में Sn भी दिया हुआ है थ्री नाइनटी नाइन, ठीक है। और एन पता करने के लिए बोल रहा है। आपको ये फॉर्मूला भी पता है कि ए वन और ए एन दिया हो तो Sn का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए ये मैंने बता के रखा था, n upon two in bracket में ए प्लस ए एन, ठीक है। ए मतलब ए वन भी होता है, ठीक है। तो Sn का Sn की वैल्यू यहाँ पे थ्री नाइनटी नाइन, यहाँ पे एन हमें पता करना है, और यहाँ पे फर्स्ट टर्म जो है वो कितना है, वन है, और लास्ट टर्म कितना है, ट्वेंटी है, ठीक है। अभी ये जो टू है इधर डिवाइड में इधर मल्टीपल हो जाएगा, थ्री नाइनटी नाइन इंटू टू हो गया, और इधर देखिए एन, और यहाँ पर कितना हो गया, ट्वेंटी वन हो गया। ये ट्वेंटी वन मल्टीपल है, इधर डिवाइड हो जाएगा, three ninety nine into two divided by twenty one, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए अगर मैं यहाँ पर टेबल पढ़ूं तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितनी बार में जा सकता है, ठीक है। टेबल, ठीक है, अगर इसको काटेंगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कितनी बार में जा सकता है, ठीक है। सिंपल सा फॉर्मूला है, for an AP A one दिया है वन, ए एन दिया है ट्वेंटी, Sn दिया है थ्री नाइनटी नाइन, तो लॉजिक के हिसाब से तो यही आ रहा है। अब ट्वेंटी वन के टेबल में कट कर लीजिए, देखिए कितनी बार में आ रहा है। मैं अगर आ, इसको अगर कट करूं तो ये थ्री के टेबल में आता है, तो ये भी थ्री के टेबल में आ रहा है। छोटे छोटे से कट करने का कभी भी। देखिए ये थ्री सेवन जा हो रहा है, अभी यहाँ पे देखिए थ्री वन जा, थ्री थ्री जा, ये थ्री थ्री जा, वन थर्टी थ्री। अभी सेवन से कटने का ट्राई करिए, एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं पहले, एन इक्वल टू क्या है, one thirty three into two divided by seven. Seven से कट करके देखें, देखिए सेवन वन जा सेवन आएगा, बचेगा सिक्सटी थ्री, मतलब सेवन वन जा और सेवन नाइन जा, और यहाँ टू बचेगा, मतलब नाइनटीन सेवन जा वन थर्टी थ्री होता है। ऐसे टेबल याद रहे तो फटाफट कर सकती हो, ठीक है। अब नाइनटीन टू जा कितना हो गया, थर्टी एट हो गया। तो इस तरीके से भी एन की वैल्यू पता कर सकते हैं। यहाँ ऑप्शन है जो C option is the right answer, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो और फाइंड आउट कर सकते हो। बहुत ही आसान था ये तो। धन्यवाद।